Hello Everyone, मैं हूं अनामिका, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं प्रेगनेंसी के Colour Doppler Sonography या Coloured ultrasound को पढ़ना बताऊंगी। तो वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा जिससे कि आपको ये पता चल सके कि Colour Doppler Sonography क्या होता है, प्रेगनेंसी के दौरान Colour Doppler Sonography क्यों किया जाता है, इसके अलावा colour Doppler sonography normal sonography से कितना अलग होता है, इसको क्यों किया जाता है, डॉक्टर इसको क्यों करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं बार बार कह रही हूँ कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा जिससे कि आप अपने प्रेगनेंसी के Colour Doppler Sonography को घर पे आसानी से पढ़ सकें, उसको समझ सकें और ये जान सकें कि पेट में आपके बेबी का प्रॉपर डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं, कहीं आपके बेबी में कोई खराबी तो नहीं है, कहीं आपकी प्रेगनेंसी में कोई कमी तो नहीं है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले बताना चाहूँगी कि इंडिया में जो Sonography का स्टैंडर्ड रेशियो होता है वो लगभग सेम होता है। तो ये जो मेरे पास Sonography रिपोर्ट्स है, तो हो सकता है कि आपके Sonography रिपोर्ट से पॉइंट टू पॉइंट मैच ना करे, लेकिन मेरे Sonography रिपोर्ट्स में जो भी पॉइंट्स है, जो भी मैं बताऊंगी वो आपके Sonography रिपोर्ट्स में ज़रूर होंगे, भले आगे हो पीछे हो, तो आप उसको आसानी से समझ सकते हैं और अपने बेबी के बारे में, अपनी प्रेगनेंसी के बारे में जान सकते हैं।
तो अब मैं Colour Doppler Sonography report पढ़ना स्टार्ट करती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको बता दूँ कि Colour Doppler Sonography क्या होता है, जिससे कि सब कुछ क्लियर समझ में आए। तो देखिए, Colour Doppler Sonography एक टेस्ट होता है जिसमें कि हाई फ्रीक्वेंसी वेव साउंड का यूज होता है, यानी कि उच्च आवृत्ति की ध्वनि तरंगों का यूज होता है, जिससे गर्भाशय के अंदर की एक पिक्चर प्राप्त होती है और उस पिक्चर से इंटरनल ऑर्गन के एबनॉर्मलिटीज़ का पता चलता है और उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट होता है। तो ये होता है colour Doppler sonography.
Colour Doppler sonography में जो मेन पॉइंट देखा जाता है वो बॉडी में ब्लड फ्लो को चेक किया जाता है। इसमें जो बॉडी में ब्लड फ्लो होता है वो रेड और ब्लू कलर का दिखाई देता है। तो बॉडी के किस पार्ट में कहाँ कहाँ का ब्लड फ्लो चेक किया जाता है वो आगे मैं वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो पे बने रहिएगा जिससे कि आप लोग को पता चल सके। अब ये मैं बताती हूँ कि colour Doppler sonography normal sonography से क्यों अलग होता है। देखिए, Colour Doppler Sonography में जैसे कि मैंने बताया कि इसमें बॉडी में ब्लड फ्लो को चेक किया जाता है, जो कि नॉर्मल Sonography में नहीं चेक हो पाता है।
और एक बात और कि Colour Doppler Sonography कब किया जाता है प्रेगनेंसी के दौरान, तो देखिए ये आपकी प्रेगनेंसी के कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपकी प्रेगनेंसी की कंडीशन क्या है। अगर आपकी प्रेगनेंसी नॉर्मल कंसीव हुई है, नॉर्मल तरीके से प्रोसेस चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उस कंडीशन में आपके डॉक्टर प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में आपको Colour Doppler Sonography करवाने की एडवाइस करेंगे। लेकिन अगर आपकी प्रेगनेंसी में कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं, कुछ प्रॉब्लम है, जैसे कि अगर आपने मेडिकल ट्रीटमेंट से प्रेगनेंसी कंसीव की है या फिर आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी प्रॉब्लम है, आपकी बेबी की ग्रोथ जो है वो प्रॉपर नहीं हो रही है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो उस कंडीशन में Colour Doppler Sonography आपको डॉक्टर पहले भी करवाने के लिए कह सकते हैं। आपको सिक्स मंथ में करवाने के लिए कह सकते हैं, सेवन मंथ में करवाने के लिए कह सकते हैं। तो वो आगे मैं वीडियो में बताऊंगी कि कब कब क्यों किया जाता है, तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि वीडियो पे बने रहिएगा। तो ये मैंने बता दिया कि Colour Doppler Sonography क्या होता है और कब कब करवाया जाता है। अब मैं ये Sonography Report को पढ़ना स्टार्ट करती हूँ। तो चलिए देखिए, ये दिया है सबसे पहले यहाँ पे एल एम पी यानी कि लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड, यानी कि आपका जो लास्ट पीरियड था वो कब आया था, उसकी पहली डेट क्या थी, वो यहाँ पे दिया रहेगा। और यहाँ पे ये देखिए जो लास्ट में रिजल्ट होता है वो यहीं पे Sonography Report में ये लोग दे देते हैं कि Sonography Report में क्या आपकी रिपोर्ट आई है। तो यहाँ पे देखिए, there is a single live intrauterine fetus with cephalic presentation. ये देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं कि ये नॉर्मल प्रेगनेंसी रिपोर्ट है जो कि प्रेगनेंसी के नाइन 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 मंथ में किया गया है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स को मैं क्लियर करूंगी। तो देखिए, there is a single live intrauterine fetus cephalic presentation. तो यहाँ पे मतलब कि एक लाइव यूट्रस के अंदर एक बेबी है जो कि लाइव है, सिफेलिक प्रेजेंटेशन है, यानी कि ये नाइन मंथ में किया गया है। और ये सिफेलिक प्रेजेंटेशन का मतलब होता है कि बेबी हेड डाउन पोजीशन में आ गया है। एंड लॉन्गिट्यूडनल लाई, यानी कि बेबी का हेड जो है वो नीचे की तरफ है, लॉन्गिट्यूडनल पोजीशन में है। Fetal movement is present, fetal fetus का यानी कि बेबी का प्रेजेंट मोमेंट हो रहा है।
Fetal cardiac activity is present, यानी कि फीटस फीटस की बेबी की दिल की धड़कन है वो है 133 बीट्स पर मिनट, यानी कि 130 बीट्स पर मिनट है बेबी की हार्ट बीट। अब यहाँ पे देखिए फीटल बायोमेट्री, यानी कि फीटस के बॉडी का पैरामीटर क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया है बीपीडी। बीपीडी का मतलब होता है बाई पैरामीटल डायमीटर। इसमें बेबी के हेड को मिलीमीटर में नापा जाता है। तो ये देखिए 36 वीक 2 डेज की ये प्रेगनेंसी है, तो इसमें बेबी के हेड का साइज क्या है, बेबी के प्रेगनेंसी के अकॉर्डिंग बेबी का बेबी का ब्रेन जो है वो प्रॉपर डेवलप हुआ है कि नहीं, बेबी के ब्रेन का डेवलपमेंट, हेड का डेवलपमेंट प्रॉपर हो रहा है कि नहीं, तो ये बेबी बाईपेराइटल डायमीटर में इसको नापा जाता है। तो ये 36 वीक 2 डेज की प्रेगनेंसी है। अब नीचे है एसी। एसी का मतलब क्या होता है, यानी कि हेड को तो नाप लिया यहाँ पे, अब एसी एब्डोमिनल सरकमफरेंस, यानी कि बेबी के पेट की साइज क्या है। कहीं बेबी का प्रेगनेंसी के अकॉर्डिंग बेबी का पेट कहीं ज़्यादा या बड़ा, कहीं उसमें बनावटी खराबी तो नहीं है, ये देखा जाता है। तो ये थर्टी थर्टी सिक्स वीक की प्रेगनेंसी है। तो ये और फीटल लेंथ यानी femur length, sorry femur length है। फीमर जो होता है वो हमारी बॉडी का सबसे लंबा और सबसे स्ट्रॉन्ग बोन होता है, जो कि हमारे पैर के ऊपरी पोर्शन में यानी कि हमारी थाई में होता है। तो फीमर लेंथ को मेजर करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इससे बेबी के ग्रोथ का पता चलता है कि बेबी का ग्रोथ प्रॉपर हो रहा है कि नहीं। फीमर लेंथ से बेबी के पूरे बॉडी की मेजरमेंट पता चल जाती है। तो ये फीमर लेंथ। अब ये है जीए। जीए मतलब होता है जेस्टेशनल एज बाय एलएमपी, यानी कि आपकी प्रेगनेंसी की डेट लास्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल के अकॉर्डिंग क्या है, यानी कि आपके पीरियड के अकॉर्डिंग आपकी प्रेगनेंसी की डेट क्या है। और यहाँ पे ईडीडी दिया है। ईडीडी का मतलब होता है expected delivery date by LMP. आपकी लास्ट पीरियड के अकॉर्डिंग आपका एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट दिया हुआ होता है। उसके बाद से है जीए बाय यूएसजी, यानी कि gestational age by USG, pregnancy की एज क्या है Ultrasound रिपोर्ट्स के अनुसार। तो ये 36 वीक 3 डेज हो रहा है यहाँ पे।
तो वहाँ पे ये दिया है, दो डेट दिए होते हैं, एक होता है आपके पीरियड के अकॉर्डिंग और दूसरा होता है Ultrasound रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। अब अगला जो है वो ये है, ये देखिए प्लेसेंटा। प्लेसेंटा का पोजीशन क्या है? Upper segment, posterior wall. Upper segment का मतलब है ऊपर की साइड में, पीछे के साइड में, यानी कि आपका जो स्पाइन है, रीढ़ की हड्डी है, उसके साइड में ऊपर की तरफ है, तो उसको कहते हैं posterior wall, upper segment. Maturity grade. अच्छा, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये मैच्योरिटी ग्रेड क्या होता है, ये प्लेसेंटा की मैच्योरिटी क्या है, यानी कि आपके प्रेगनेंसी के डेट के अकॉर्डिंग प्लेसेंटा मैच्योर हो रहा है कि नहीं। ये मान लीजिए कि नाइन मंथ की प्रेगनेंसी है तो इसमें मैच्योरिटी ग्रेड थ्री है, तो ये अच्छा है। अगर आपकी प्रेगनेंसी का पहला ट्राइमेस्टर चल रहा है तो उसमें ग्रेड वन आना चाहिए। अगर आपका सेकेंड चल रहा है तो ग्रेड टू आना चाहिए। ये नहीं कि आपकी प्रेगनेंसी का दूसरा ट्राइमेस्टर चल रहा है और उसमें ग्रेड वन आए या ग्रेड जीरो आए, तो वो गलत होता है। उसमें आपकी प्रेगनेंसी में या आपकी प्लेसेंटा में कोई एबनॉर्मेलिटी हो सकती है। तो अगर आपकी प्रेगनेंसी सात महीने की, आठ महीने की है तो उसमें ग्रेड थ्री या ग्रेड टू आना ही चाहिए। तो ये प्लेसेंटा का मैच्योरिटी ग्रेड होता है। अब ये है लिक्योर। लिक्योर का मतलब होता है कि लिक्विड, जिस पानी में बेबी रहता है उसको कहते हैं लिक्योर, यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड। एमनियोटिक फ्लूइड जो होता है वो देखा जाता है प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में। एमनियोटिक फ्लूइड को देखना बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि डिलीवरी के लिए प्रॉपर पर्याप्त एमनियोटिक फ्लूइड होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो अगर ये यहाँ पे देखिए लिक्योर जो दिया हुआ है वो दिया है एडिक्वेट, यानी कि पर्याप्त है। अगर आपकी रिपोर्ट में लिखा हो ओलिगोहाइड्रोमिया, इसका मतलब अगर पानी का लेवल वहाँ पे कम होगा तो उसका मतलब होगा ओलिगोहाइड्रोएमिनियोस। अगर एमनियोटिक फ्लूइड ज़्यादा होता है तो उसको कहते हैं पॉलीहाइड्रो हाइड्राएमिनोस। तो ये पानी की मात्रा प्रॉपर होनी चाहिए क्योंकि ये पानी जो डिलीवरी के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। ये जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है वो बेबी को प्रोटेक्शन का काम भी करता है। ये टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, इन्फेक्शन को कंट्रोल करता है, बेबी के लंग्स और डाइजेस्टिव सिस्टम को डेवलपमेंट में हेल्प करता है, बेबी के
मसल्स में, बोन को डेवलपमेंट में हेल्प करता है। इसके अलावा नॉर्मल डिलीवरी के लिए लुब्रिकेशन का काम करता है। अगर पानी मान लीजिए वहाँ पे नहीं होगा तो बेबी यूट्रस में चिपक सकता है, तो ये चिपचिपा होता है पानी, तो इससे डिलीवरी में डिलीवरी में प्रॉब्लम नहीं आती है। अब जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि Colour Doppler Sonography का मेन पर्पज होता है करवाने का, वो होता है कंजेनाइटल एनॉमली को देखना। कंजेनाइटल एनॉमली का मतलब होता है कि बर्थ डिफेक्ट, यानी कि कंजेनाइटल डिसऑर्डर। बच्चे में पेट पेट में जब बच्चा पलता है तो पेट के अंदर बेबी में कोई स्ट्रक्चरल या फंक्शनल खराबी तो नहीं है, यानी कि बेबी के अंगों की अंगों में कोई खराबी तो नहीं है, या फिर अगर बच्चा डिलीवर हो जाता है तो उसके बाद से बेबी में देखने की क्षमता या सुनने की क्षमता कम तो नहीं है, तो इसको कहते हैं बर्थ डिफेक्ट, यानी कि जन्म दोष। जैसे कि बहुत ही कॉमन जो बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं, जैसे कि आप सब जानते होंगे क्लेफ्ट लिफ्ट, यानी कि जो होठ कटे होते हैं, या फिर कटे होठ जो होते हैं, या फिर डाउन सिंड्रोम। कई ऐसे बच्चे डाउन सिंड्रोम वाले जो बच्चे होते हैं वो मेंटली डिफेक्टेड होते हैं, यानी कि उनकी एज जो होती है वो देखने में तो ज़्यादा होती है, लेकिन वो बिहेव बच्चों की तरह करते हैं। उनका आईक्यू लेवल जो होता है वो बहुत ही कम होता है। इसके अलावा जो अगला बर्थ डिफेक्ट होता है वो होता है स्पाइना बाइफिडा। इसमें क्या होता है कि जो न्यूरल ट्यूब होता है वो नीचे की साइड से पूरी तरह से क्लोज नहीं होता है, यानी कि पीठ पे एक ऐसे सेल्स का बन जाता है। वहाँ पे मैं पिक्चर लगा दूँगी, आप लोग उसको स्पाइना बाइफिडा समझ सकते हैं। तो Colour Doppler Sonography का मेन रीजन जो होता है करने का, वो बर्थ डिफेक्ट को देखना होता है कि बच्चे में कोई खराबी तो नहीं है। अब जो दूसरा पर्पज़ जो होता है Colour Doppler Sonography करने का, वो होता है जैसे कि मैंने बताया कि ये बॉडी में ब्लड फ्लो को चेक करने के लिए किया जाता है। तो अब मैं बता रही हूँ कि कहाँ कहाँ की ब्लड ब्लड फ्लो को चेक किया जाता है। तो सबसे पहला जो जगह का ब्लड फ्लो चेक किया जाता है वो होता है अम्बिलिकल आर्टरीज, यानी कि बेबी का जो गर्भनाल होता है उसमें का ब्लड फ्लो चेक किया जाता है कि बेबी को proper oxygen, proper blood supply हो रहा है कि नहीं, कहीं बेबी के ब्लड सप्लाई में कमी तो नहीं हो रही है जिससे कि उसका डेवलपमेंट जो है वो रुक सकता है। तो ये अम्बिलिकल आर्टरी, अम्बिलिकल आर्टरीज के ब्लड फ्लो को चेक किया जाता है। इसका एक स्टैंडर्ड रेशियो होता है जो कि इतना ये स्टैंडर्ड रेशियो है, तो 2.1 इसका कुछ होता है, वो तो सिर्फ गायनोकोलॉजिस्ट ही जानते होंगे। तो इसका एक स्टैंडर्ड रेशियो होता है जो कि यहाँ पे देखा ये दिया गया है। अब जो दूसरा, दूसरी जगह का ब्लड फ्लो चेक किया जाता है वो होता है थोरेसिक एरोटा। तो थोरेसिक एरोटा किसे कहते हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि थोरेसिक एरोटा के ब्लड फ्लो को चेक करते हैं। तो एरोटा का मतलब होता है कि ह्यूमन बॉडी का सबसे मेन और सबसे बड़ा जो आर्टरी होता है जो कि हार्ट के लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलता है और एब्डोमेन के नीचे नीचे तक जाता है। तो ये एक आर्टरी होती है जो कि सिस्टमिक सर्कुलेशन के द्वारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरे बॉडी में फैलाता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो ये होता है एरोटा, जिसको आर्टरी कहते हैं। यह हमारे लेफ्ट हार्ट के लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलता है और एब्डोमेन तक जाता है, तो ये एरोटा होता है। तो अब थोरेसिक का मतलब क्या होता है? थोरेसिक का मतलब होता है कि जो हमारे चेस्ट के अराउंड, यानी कि जो हमारा छाती होता है उस एरिया में जो ये एरोटा है वहाँ के ब्लड फ्लो को चेक किया जाता है। तो उसमें क्या क्या आता है? हमारे चेस्ट एरिया में हमारा आता है हार्ट आता है और लंग्स आता है। तो हार्ट प्रॉपर फंक्शन कर रहा है कि नहीं, लंग्स प्रॉपर डेवलप हुआ है कि नहीं। जैसा कि मैंने बताया कि अगर लंग्स प्रॉपर डेवलप नहीं होता है तो हो सकता है कि डिलीवरी के बाद बेबी सरवाइव ना कर पाए। तो डिलीवरी के पहले बेबी को स्टेरॉइड्स का इंजेक्शन देते हैं जिससे कि डिलीवरी के बाद जल्दी बेबी का लंग्स डेवलप हो सके। तो ये थोरेसिक एरोटा यानी कि लंग्स और हार्ट को ब्लड सप्लाई हो रहा है कि नहीं प्रॉपर, कहीं इसमें कोई खराबी तो नहीं है। तो जैसे कि मैंने बताया कि इसका भी एक स्टैंडर्ड रेशियो होता है, तो इसके आसपास ये होना चाहिए। अब ये होता है। अब तीसरी जगह का जो ब्लड फ्लो चेक किया जाता है वो होता है मिडिल सेरिब्रल आर्टरी, यानी कि बेबी के ब्रेन में प्रॉपर ब्लड सप्लाई हो रहा है कि नहीं। तो बेबी के ब्रेन का
ब्लड फ्लो चेक किया जाता है। तो ये देखिए मेन पर्पज जो होता है Colour Doppler Sonography का वो यही होता है कि ये यहाँ, ये जो मैंने बताया कि यहाँ के ब्लड फ्लो को चेक किया जाता है कि यहाँ पे ब्लड फ्लो हो रहा है कि नहीं, जो कि नॉर्मल Sonography से ब्लड फ्लो को नहीं चेक किया जा सकता है। तो मेन पर्पज ये होता है Colour Doppler Sonography करने का। अब इम्प्रेशन पे आते हैं। तो इम्प्रेशन का मतलब होता है कि रिजल्ट क्या-क्या आया है। तो देखिए सबसे पहले मैं बता दूं कि ये एक नाइन मंथ की Colour Doppler Sonography है जो कि नॉर्मल, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई प्रॉब्लम होती है तो आपको डॉक्टर पहले भी Colour Doppler Sonography करने के लिए कहते हैं। तो ये देखिए इम्प्रेशन यानी कि रिजल्ट क्या-क्या आया है इसमें। Single live foetus corresponding to thirty six weeks three days, यानी कि एक बेबी है इसमें जो कि कॉरेस्पॉन्ड यानी कि रिस्पॉन्स कर रहा है, छत्तीस थर्टी सिक्स वीक का है ये। सिफेलिक प्रेजेंटेशन नाइन मंथ के पैंतीस से छत्तीस वीक में baby natural head down position में आ जाता है तो उसको कहते हैं cephalic presentation. Head down position को सिफेलिक प्रेजेंटेशन कहते हैं। तो बेबी हेड डाउन पोजीशन में आ गया है। एस्टिमेटेड फीटल बॉडी वेट यानी कि बेबी का बॉडी वेट क्या है, प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में बेबी का बॉडी वेट क्या है, टू नाइन सेवेंटी फोर यानी कि two K G nine hundred thirty four seventy four gram यानी कि बेबी दो किलो नौ सौ चौहत्तर ग्राम का है, जो कि एक नॉर्मल वेट है बेबी का। टू वीक से सॉरी टू के जी से एबव होना चाहिए प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में बेबी का वेट। अपर सेगमेंट, प्लेसेंटा का जो पोजीशन है वो अपर सेगमेंट में है, पोस्टीरियर वॉल में है। ग्रेड थ्री मैच्योरिटी है यानी कि प्लेसेंटा का पोजीशन अपर सेगमेंट में है। देखिए ये प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में प्लेसेंटा का पोजीशन बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर मान लीजिए प्लेसेंटा अगर यूट्रस की ओपनिंग में है यानी कि लो लाइंग प्लेसेंटा है तो उस कंडीशन में नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती है। तो प्लेसेंटा का पोजीशन चेक करना प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो ये
पोस्टीरियर अपर सेगमेंट में प्लेसेंटा का पोजीशन है, ग्रेड थ्री है, जो कि बहुत ही अच्छा पोजीशन है, अच्छा ग्रेड है। एडिक्वेट लिक्विड यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड कितना है, तो प्रॉपर है एमनियोटिक फ्लूइड। जैसे कि मैंने बताया कि ये कम या ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Normal colour Doppler study umbilical arteries, fetal aorta and MCA यानी कि मिडिल सेरिब्रल आर्टरी, यानी कि ब्लड फ्लो जो है वो यहाँ जैसे कि ऊपर मैंने बताया ये सारे ब्लड फ्लो प्रॉपर हो रहे हैं, नॉर्मल है सब कुछ। यहाँ पे देखिए no evidence to cord around the neck. देखिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है Colour Doppler Sonography का प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में। अगर आपकी प्रेगनेंसी पूरी नाइन पूरे समय से बिल्कुल भी नॉर्मल है तो प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में डॉक्टर इसलिए Colour Doppler Sonography करवाने के लिए कहते हैं कि बेबी के नेक के अराउंड अम्बिलिकल कॉर्ड तो नहीं है, यानी कि बेबी के गले में उसका गर्भनाल तो नहीं है। तो देखिए अगर आप नॉर्मल Sonography करवाते हैं तो ये जो पॉइंट है वो नॉर्मल Sonography में नहीं पता चलता है, इसलिए डॉक्टर प्रेगनेंसी के 35 से 36 वीक में आपको Colour Doppler Sonography करवाने के लिए कहते हैं कि ये पता चल सके कि बेबी के गले में उसका गर्भनाल तो नहीं फंसा हुआ है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है। तो अगर आपको डॉक्टर प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में Colour Doppler Sonography के लिए कहते हैं तो आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, आपको Colour Doppler Sonography करवाना चाहिए जिससे कि नॉर्मल डिलीवरी में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। तो फ्रेंड्स आई होप कि अब आपको Colour Doppler Sonography के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। और एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे देखिए ये जो है, ये देखिए बेबी का जो ब्लड फ्लो है वहाँ पे ये देखिए यूट्रस के अराउंड जो देखिए रेड रेड कलर का दिया हुआ है, ब्लड फ्लो को चेक किया गया है। ये हार्ट को देखिए, हार्ट चेक किया गया है। ये बेबी का मतलब कि ये कलर में दिखाता है Colour Doppler Sonography, तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है Colour Doppler Sonography करवाना। तो फ्रेंड्स आई होप कि इस वीडियो से आपको घर पे अपने Colour Doppler Sonography आसानी से पढ़ना आ गया होगा। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है। तो प्लीज़ अगर आप लोग को वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आपको कोई और Sonography रिपोर्ट्स या फिर आपके प्रेगनेंसी में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.